तो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे one rank one pension और सभी भूतपूर्व सैनिकों के लिए अभी जो रक्षा मंत्री ने जो कुछ बड़ी घोषणाएँ की हैं उसके बारे में बात करेंगे। और इस वीडियो में मैं आपको जो है सीधे सीधे न्यूज़पेपर की कटिंग दिखाऊंगा, सीधे वेबसाइट पर लेके जाऊंगा। और कोशिश ये रहती है कि आप हमेशा जो है एग्जैक्टली जो है वेबसाइट में चेक करें, ऑफिशियल जो न्यूज़पेपर है उसमें चेक करें, जिससे कि आपको हमेशा सही इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो बात करेंगे अभी रिसेंटली जो है रक्षा मंत्री ने जो है OROP और जो भी भूतपूर्व सैनिक हैं उनके लिए क्या घोषणाएं की हैं, उनके वेलफेयर के लिए क्या नई बातें बताई हैं। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये है आ, अभी आ, रक्षा मंत्री जो है, जो उनका अभी विजिट हुई थी, उसमें आप देख सकते हैं हर युवा के लिए प्रेरणा बनेगा सैन्य धाम। और उसके बाद से हमारा जो मेन <clears throat> जो भूतपूर्व सैनिकों और one rank one pension से रिलेटेड जो बातें की गई थी, मतलब काफ़ी लंबा चौड़ा भाषण था, लेकिन उसमें जो है जो चीज़ें भूतपूर्व सैनिकों के लिए थी उसका हम डिस्कस कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि उन्होंने स्टार्टिंग में ही बोला कि मोदी सरकार ने आते ही 40 साल 40 साल से लटकी पूर्व सैनिकों की one rank one pension मांग को पूरा किया। ये पहला स्टेटमेंट था, क्योंकि अभी इसके ऊपर पूरा काम चल रहा है, अभी ये पूरी तरह से इम्प्लीमेंट नहीं हुआ, तो ये वाला पहला था। उसके बाद से देख सकते हैं आप कुछ अहम फैसले लिए। 2006 से पहले रिटायर्ड जो हवलदार हैं उनको ऑनरेरी सूबेदार रैंक के हिसाब से, तो इसमें जो है पेंशन रिवीजन का भी उन्होंने जिक्र किया कि 2016 से पह-, 2006 से पहले जो रिटायर हवलदार थे उनको ऑनरेरी सूबेदार रैंक के हिसाब से उनका पेंशन रिवीजन का पहले लाभ नहीं मिलता था, लेकिन अब लाभ मिलना शुरू हो गया है। एसएससी जो है शॉर्ट, शॉर्ट सर्विस कमीशन, जितने भी अधिकारी सेवा से मुक्त होने के बाद रैंक की उनको इजाज़त दी गई है। और इसके अलावा जो है 50 वर्षों से अटकी navy, air force pension regulation revise करने का काम किया है। बैटल कैजुअल्टी में 2 लाख की रकम को बढ़ाकर 8 लाख किया गया है।
उन्होंने 2004 के शहीदों को सम्मानित किया। इसके अलावा दोस्तों बहुत सारे ऐसे Sainik Welfare के लिए काम है जो कि इस महीने उनकी घोषणा की जानी है। और इसमें यह भी कहा गया कि जो जितना वो जो सर्विंग एम्प्लॉयज़ है उनकी रिस्पेक्ट है, उतना ही जो है जो लोग रिटायर्ड हो चुके हैं उनको भी उतना ही रिस्पेक्ट है, तो उनको <clears throat> सारे अधिकार बराबर दिए जाने चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि लंबा चौड़ा पूरा भाषण प्लस आ, कुछ ज़रूरी चीज़ें जो है उन्होंने इसमें जिक्र किया है, जो कि आने वाले टाइम में जो है जितने भी भूतपूर्व sainik हैं उनके लिए जो है इम्प्लीमेंट होने जा रही है। तो दोस्तों कुछ बड़े ऐलान किए गए हैं और ये भी कहा गया है कि जनवरी के महीने में जो भी पूर्व सैनिकों के लिए जो वेलफेयर के लिए जो प्लान्स बनाए जा रहे हैं वो उनकी घोषणा की जाएगी। तो दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी भूतपूर्व सैनिकों के लिए। अगर वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.